क्या होता है वेल इंशॉर्णस कमपनी में आजकल बहुत ही सारी हमें नीव रिवॉलूशन देखने को मिली है बहुत सारी नीव टेकनिक सारी है क्लेम सेटल्मेंट बहुत सारी कॉंपेशन बढ़ चुके है तो होता क्या है अलोर इंडिया क्या हो गया हम इंशॉर्णस दो खरीद लेते लेकिन उसमें जो क्लेम हमें करना होता है तो हमें बात सुनते आ रहे है कि क्याश्लेस क्लेम सेटल्मेंट होता है मतला हमें होस्पल म में टायफ होते हैं उन होस्पिल को हम कहते हैं नेटोग होस्पिडल या तो हम कहते हैं कैश्टेस होस्पिडल उस कंपनी में क्या होगा जो आपने हेल्टिंग चौन स्पोसी खारी दी है वह कंपनी आपके कार्ड प्रोवाइड करते हैं जिसे हम कैश्टेस कार्ड कहते हैं उ जो भी बिल्स अमांट जो भी होगा वो ख्लेम डिरेक्ली कमपनी हॉस्पिल को सब्मेट करेगी तो इसे कहा जाता है कैस्ट प्रोसेस मतलब जहां पर हमें एक बी रूपिस देना नहीं होता है जो इंशॉर्ड परसंड बचा के इलाज कराना होता है जो भी हमारी ट्रेटमें लिए या क्सिस क्लेव कह सकते हैं तो सेकंडğ प्रोसेस होता है क्लेम करने में करने के होती रिंबस्ट्र फश्र ह diarrhea अब क्या होता है वालोर इंडिया में देखा चाहें तो इतने सारे हॉसपिटल हैं तो सारे हॉस्पिल में एक कमपणी का ताइप रहना जरूरी नहीं है है तो हमारे जो सबक्से मतलब हमारे नजिदी की का आसने हम आपको पॉलिसी नमबर है और उसके बाद जो आपको डिश्चार्ज मिल जाता है तो पहले आपको क्या करना होता जो भी आंपका कामपनी को प Hope क कंपनी को ओस कंपनी को प्रॉइट करने होते छो कामपनी क्या करेगी वह कंपनी को आपको प्रोवाइट करने होते हैं मतलब क्या होता है आपको एक भी रूपीज वहाँ पर देना नहीं होता है जो आप नेटो कहस्पिल में इलाज कराते हैं और तब ही कैस्ट प्रोसेस हो जाती है और जहाँ पर नौन कैस्ट पर जिससे कहते है या नौन नेटो कहस्पिल इससे हम कहेंगे वहाँ पर क्या होगा आपको पहले पे करना होगा और बाद मिया में जो भी अमाउंट आएगा वो कंपनी आपको रिंबस्मेंट करा के देगी जो भी कंपनी का परसेंटेज आपने यह होगा तो 80-20 परसेंट कुछ कोपिमेंट के हिसाब से होगा तो कुछ कंपनीज में आपको रिंबस्मेंट कराती होंगे वहाँ पर आपको रिंबस्मेंट मिलेगा